आप सभी को जय मसी की, दबाइबिल पूशन में आपका स्वागत है, हमारा आज का वचन है, दूसरा इतिहास की पुस्तक, पहला अध्याए दाउद का पुत्र सुलेमान राजी में स्थिर हो गया, और उसका परमेश्य यहुआ उसके संग रहा, और उसको बहुत ही बढ़ाया सुलेमान ने सारे इस्राइल से अर्थाच सहस्र पतियों, शत्पतियों, न्याईयों और इस्राइल के सब प्रधानों से जो पित्रों के घरानों के मुख्यों मुख्यों पुरुष थे, बाते की तब सुलेमान पूरी मंडली समेत गिबोन की उचे स्थान पर गया क्योंकि परमिश्र का मिलाप वाला तंबू जिसे यहुआ के दास मुसा ने जंगल में बनाया था वह वहीं पर था परमिश्र की संदूग को दाउत किरियत यारीम से उस थान पर ले आया था जिसे उसने उसके लिए तयार किया था उसने तो उसके लिए यरुश्ले में एक तंबू खड़ा कराया था पर पीतल की जो वेदी उरी के पुत्र बसलेल ने जो हूर का पोता था बनाई थी वह गिबॉन में यहुआ के निवास के सामने थी इसलिए सुलेमान मंडली समेथ उसके पास गया सुलिमान ने वहीं उस्पीतल की वेदी के पास जाकर जो यहुआ के सामने मिलापवाले तंबू के पास थी उस पर एक हजार हूंबली चड़ाए उसी रात को परमेश्वर ने सुलिमान को दर्शन देकर उससे कहा जो कुछ तुचाहे कि मैं तुझे दूँ वह मांग सुलिमान ने परमेश्वर से कहा तु मेरे पिता दाउद पर बड़ी करुना करता रहा और मुझको उसके स्थान पर राजा बनाया है अब हे यहोवा परमेश्वर जो वचन तुने मेरे पिता दाउद को दिया था वह पूरा हो तुने तो मुझे ऐसी प्रजा का राजा बनाया है जो भूमी की धूल के किनकों के समान बहुत है अब मुझे ऐसी बुद्धी और ग्यान दे कि मैं इस प्रजा के सामने अंदर बाहर आना जाना कर सकूँ क्योंकि ऐसा कौन है कि तेरी इतनी बड़ी प्रजा का नियाए कर सके परमेश्वर ने सुलिमान से कहा तेरी जो ऐसी ही इच्छा हुई अर्थात तुने न तो धन संपति मांगी है ना आश्वर्य और ना अपने बैरियों का प्राण और ना अपनी दीरखायू मांगी केवल बुद्धी और ग्यान का वर मांगा है जिससे तु मेरी प्रजा का जिसके उपर मैंने तुझे राजा नियुक्त किया है नियाए कर सके इस कारण बुद्धी और ग्यान तुझे दिया जाता है मैं तुझे इतनी धन संपती और आश्वरी भी दूँगा जितना ना तो तुझे पहले किसी राजा को मिला और ना तेरे बाद किसी राजा को मिलेगा तब सुलेमान गिबोन की उच्छे स्थान से अर्थात मिलाप वाले तंबू के सामने से यरुशलेम को आया और वहां इस्राइल पर राज्जी करने लगा फिर सुलेमान ने रथ और सवार इकटे कर लिए और उसके 1400 रथ और 12,000 सवार थे और उनको उसने रथों के नगरों में और यरुशलेम में राजा के पास ठहरा रखा राजा ने ऐसा किया कि यरुशलेम में सोने चांदी का मोल्य बहतायत के कारण पत्थरों कासा और देवदारों का मोल्य नीचे के देश के गूलरों कासा बना दिया जो खोड़े सुलेमान रखता था वे मिस्र से आते थे और राजा की व्यापारी उन्हें जुंड के जुंड ठहराय हुए दाम पर लिया करते थे एक रत छहसो शेकेल चांदी पर और एक घुड़ा डेड़ सो शेकेल पर मिस्र से आता था और इसे दाम पर वे हित्तियों के सब राजाओं और अराम के राजाओं के लिए उन्हीं के दोरा लाया करते थे